जी जोहर नमस्कार में जगनात औरो आप सब देख पा रहे हैं वेगबाद पंचैट के फुरसोडी गाउं जहां पर इस नादान और नन्हे बालक ने नाजाने क्या बिगाड़ा था जो आज काल का करास बन गया इदर परिजनों का रोरो के बुरा हाल है बताय जाता है अपने मामा घर तारा टार में रहता था कोपाल नामक आठ वरसी बालक अपने ममेरा फुफेरा भाई दोनों काउं के घर के बगल में ही खेल रहा था कि एक तलाब डोभा निर्मान हुआ था और कच्छा काम हुआ था यहां जाने के बाद में ढूब जाता इसकी सूचना जब परिजनों को मिली तब तक बहुत देर हो चुका था था हलाकि दोनों बच्छों को निकाला गया लेकिन तब तक काप ही धेर हुच्छा था उधर एक घर में एक ही परिवार के दो बच्चों का एक साथ काल का ग्रास बंजाना चरचा का बीशे बना का है वहीं बता जाता है दसरत मंडल जो भेगाबाद पंक्छाइथ के फुरसोडी गाउन युवासी है दसरत मंडल अपने पुत्र को अपने गाउं जब फुरसोडी लाया है तो गरामिनों की भी उमड़ पड़ी परीजनों और इस्तेदारों का रोरों के बुरा हाल था बता जाता है दसरत और दसरत की पतनी मुंबई में मईज़ूरी करता था और अपने बच्चे को मामा के घर ताराटान में छोड़ दिया था वहीं पर रहता था पड़ाई सिक्षा दिक्षा भी कर रहा था इसी कर्ण में घटना कल घटी और इस सुचना पाकर जब पहुंचे तो सुनकर के दंग रह गया है फिलाल गाउं ग्रामिनों में काफी चर्चा का बिसे बना हुआ है अच्यानक ऐसे घटना घटने से गाउं सेथ मिजयते गण दिमातराम अब कहा है ते गया तलावा नहीं दूनों बच्चे तलाव तो निसाला दो बच्चा तब तब में गया थक्षे ऐन फेट में किया तलाव दाब आटाब्याव कर दोड़ा तलाव AH वी कि उत लिवा शकत्री ड़ना है? तो अपन्दरा मिनट के बीच में ही उसको अपन्दरा मिनट के बीच में ही उसको खबरा गुषा नहीं है जन जन की अवास पर सबसे तेज रिफ्तार जी हां हर खबर अशरतार मेरे चैनल को करें अभी सबस्क्राइब 11 वर्षों से बीच में पर आपका विश्वास सर चड़ कर बोल रहा है जी हां तब ही तो खबर की सच्चाई को बीच में खरे सोने की तरह तोल रहा है सच के आवास होगी बुलन और जूर का नाव डोलेगा बेशक आप बने रहें BNB के साथ क्योंकि BNB सच है तो बोलेगा